Hello and welcome to my channel. साथियों यूपी TGT PGT की वैकेंसी निकल चुकी है और उसका जो सिलेबस क्या होने वाला है उसको मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। स्पेशली मैं डिस्कस करूँगा इंग्लिश का और English Literature का जो सिलेबस होगा उसको। तो आप वीडियो में बने रहिए वीडियो के अंत तक। जैसे कि कल वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ गया है और जो सिलेबस होगा उसमें थोड़ा सा चेंजिंग की गई है, एग्ज़ाम पैटर्न में चेंजिंग की गई है। अगर आप इस एग्ज़ाम पैटर्न को अभी नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से आप एग्ज़ाम पैटर्न और जो उसका कॉमन पेपर है उसका पूरा सिलेबस देख सकते हैं। यहाँ मैं सिर्फ बात करने वाला हूँ जो इंग्लिश सब्जेक्ट का सिलेबस होगा वो क्या होगा टीजीटी और पीजीटी के लिए, क्योंकि इंग्लिश सब्जेक्ट में सेक्शन ए में लैंग्वेज का पार्ट है और सेक्शन बी लिटरेचर का पार्ट है। तो ये जो सामने सिलेबस है ये पीजीटी का दिख रहा है, इसके साथ मैं आपको टीजीटी का सिलेबस भी बताने वाला हूँ। तो पीजीटी में लैंग्वेज में अनसीन पैसेज होंगे जहाँ से आपको क्वेश्चन के रिप्लाई करने होंगे, ठीक है। ये टीजीटी में भी होगा और पीजीटी में भी। इसके बाद यूजेस में आप ग्रामर के जो यूज होते हैं, जैसे पार्ट ऑफ स्पीच मेजरली जो भी पार्ट ऑफ स्पीच है उनका कहाँ कैसे यूज करते हैं। स्पेशली इसमें बात करें तो आर्टिकल्स से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप आर्टिकल्स को, प्रीपोजिशंस को पार्ट ऑफ स्पीच में स्पेशली अच्छे से तैयार कर लें। टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं, टेंस को आप पढ़ें। स्पेलिंग्स हो सकती हैं कि कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि चार स्पेलिंग दे दी, उसमें तीन मिस मिस स्पेल कर दी जाती हैं और एक करेक्ट होती है, तो इस तरह के क्वेश्चन होंगे। पंक्चुएशन से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, नरेशन मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं। इसके बाद वोकेबलरी में सिनोनियम्स, एंटोनियम्स, होमोफोन्स वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे और इडियम्स एंड फ्रेजेस ये आते ही हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी पूछे जा सकते हैं, ऑल्दो वो सिलेबस में अभी नहीं दिए हैं बट वो पूछे जा सकते हैं। तो ये तो लैंग्वेज का पार्ट है जहां आपको इन सब चीज़ों को तैयार करना है। यहाँ मैं क्लियर वे में आपको बताऊंगा कि आप ग्रामर से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स हैं उनको अच्छे तैयार कर लें, क्योंकि जो सिलेबस है वो इन डिटेल मेंशन नहीं होता है यूपी में, क्योंकि 2016 का जो पेपर आया था वहाँ भी देखा गया था कि ऑलमोस्ट 2016 वाला ही सिलेबस अभी भी उन्होंने दिया है, लेकिन क्वेश्चन वो काफ़ी इन डेप्थ जाके पूछ लेते हैं। स्पेशली अगर टीजीटी की बात करें तो वहाँ लैंग्वेज से और पीजीटी की बात करें तो वहाँ लिटरेचर में इन डेप्थ जाके क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इसलिए आप ग्रामर के पोर्शन को अच्छे से कवर कर लें। दूसरे सेक्शन लिटरेचर की बात करें तो फॉर्म ऑफ लिटरेचर और फिगर ऑफ स्पीच। तो इसमें लगभग फिगर ऑफ स्पीच में 20 या 22 जो फिगर ऑफ स्पीच मोस्टली जो लिटरेचर में पढ़ाए जाते हैं उनको आप अच्छे से तैयार कर लें। उसके लिए आप चाहें तो मेरी वीडियो भी प्रेफर कर सकते हैं, चैनल पे मैंने फिगर ऑफ स्पीच वीडियो बना रखी है और लिटरेचर में भी काफ़ी वीडियो अवेलेबल हैं। इसमें ऑथर और वर्क्स में विलियम वर्ड्सवर्थ, जॉन कीट्स और चार्ल्स लैम्ब, ये P B Shelley, Charles Dickens romantic age के राइटर हैं, यहाँ तक कि दे रखे हैं। इसके बाद Matthew Arnold, Alfred Tennyson, Thomas Hardy, T S Eliot, Kamala Das, Mulk Raj Anand, Nissim Ezekiel, Robert Frost, Whitman, ये दोनों रॉबर्ट फ्रॉस्ट और विटमैन अमेरिकन राइटर हैं। अर्नेस्ट हेमिंगवे भी अमेरिकन राइटर हैं। विलियम फॉकनर ये भी अमेरिकन राइटर हैं, ठीक है। इसके बाद विलियम शेक्सपियर भी हैं। तो ये जो राइटर हैं ये पीजीटी के लिटरेचर सिलेबस में है। इसमें अब जो टीजीटी कर बात करें तो जो लैंग्वेज वाला पार्ट है वो तो सेम ही है टीजीटी के लिए भी।
लेकिन पीजीटी के सिलेबस में सिर्फ चार राइटर दे रखे हैं। टीजीटी के सिलेबस में लिटरेचर में विलियम वर्ड्सवर्थ, विलियम शेक्सपियर और एक विलियम वर्ड्सवर्थ हो गए, कीट्स हो गए और शेक्सपियर हो गए और एक John Galsworthy American John Galsworthy writer हैं। तो चार राइटर दे रखे हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप उन चार को ना पढ़ें। एटलीस्ट जो पीजीटी के सिलेबस का पार्ट है ये सभी लिटरेचर राइटर इनको आप ज़रूर पढ़ें। इनके अलावा भी जो एलिजाबेथन एज के कुछ राइटर हैं जैसे क्रिस्टोफर मार्लो को मैं रिकमेंड करूंगा आप ज़रूर पढ़ें। इसके बाद ड्राइडन और जॉनसन को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि जो सिलेबस में मेंशन है उनके अपार्ट जाके भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इसलिए हर एक एज के जो टॉप मोस्ट राइटर हैं आप उनको ज़रूर पढ़ें। और उनके लिए मैंने अपने चैनल पे काफ़ी वीडियो ऑलरेडी बना दी हैं, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं English Literature सीरीज के नाम से। और आप कमेंट भी कर सकते हैं किसी एक राइटर पे आप कुछ क्वेश्चन चाहते हैं, कोई फैक्ट चाहते हैं, तो आप चैनल को विजिट कीजिए। English Literature में काफ़ी वीडियो आपको मिल जाएंगी जो TGT PGT या जो एग्ज़ाम होते हैं English Literature के, उनको फोकस करके बनाई गई हैं। इस सिलेबस को आप इन डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से जाके आप इसको पढ़ भी सकते हैं। Thank you.